आज हम बनाएँगे गणपति बप्पा के लिए बहुत ही जल्दी बनने वाले बिस्किट Coconut Modak, जिसे बनाना बेहद आसान है और इसे बनाने के लिए बहुत ही कम चीज़ों का हम इस्तेमाल करेंगे। हाय एवरीवन, मैं हूँ Deepali, welcome to my channel the pure veg kitchen. तो चलिए फिर मोदक बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पार्ले जी का बिस्किट के दो पैकेट लिए हैं। आप कोई भी ग्लूकोज बिस्किट ले सकते हो। छोटे वाले जो पैकेट आते हैं बिस्किट के, वही हमें लेने हैं। इससे आसानी से 11 मोदक बन जाते हैं। तकरीबन 18 से 20 बिस्किट इसमें होते हैं। बिस्किट को हम हाथों से तोड़ देंगे। बिस्किट का हमें फाइन पाउडर बनाना है, तो सबसे पहले हम इसे हाथों से तोड़ देंगे ताकि पीसने में आसानी हो और बहुत ही कम बजट में ये बिस्किट मोदक बनके तैयार हो जाते हैं। अभी आप देख सकते हो बड़े-बड़े टुकड़े हम हाथों से कर देंगे। इसके बाद हमें इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देना है और मिक्सी में हम इसका फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। अभी आप देख सकते हो बिस्किट का पाउडर हमने बना के तैयार कर लिया है। अगर कुछ बिस्किट के टुकड़े रह जाते हैं तो आप इसे हाथों से क्रश कर सकते हो। अब हम इसमें दो टेबलस्पून दूध ऐड कर देंगे और हमें इसका आटा लगा देना है। जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हैं, सेम उसी तरीके से हमें बिस्किट पाउडर का आटा गूंथ कर तैयार कर लेना है। ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट। एक टेबलस्पून दूध और ऐड कर दें क्योंकि मिक्सचर थोड़ा ड्राई लग रहा था। अब हम इसका आटा लगा के तैयार कर देंगे। टोटल हमें दो पैकेट बिस्किट के लिए तीन टेबलस्पून दूध चाहिए होता है। तो अभी आप देख सकते हो हमने बिस्किट पाउडर का आटा बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। ये मैं आपको प्रेस करके बताती हूँ, आप देख सकते हो आटा कितना सॉफ्ट लगा है। अब हम बनाएँगे स्टफिंग। इसके लिए हमें चाहिए एक टेबलस्पून नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट और एक टेबलस्पून पिसी हुई चीनी और एक टेबलस्पून हमें इसमें खोया ऐड कर देना है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ में कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, कुछ कटे हुए पिस्ते और बादाम के टुकड़े डाल दें। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो और सारी सामग्री को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। नारियल का बुरादा, पिसी हुई चीनी और खोया को हमें सेम क्वांटिटी में लेना है तो फ्लेवर ज़्यादा अच्छा उभर के आता है। अब दोनों मिक्सचर बनके तैयार हो गए हैं। अब हम बनाएँगे मोदक। यहाँ पर मैंने मोदक बनाने के लिए मोदक का मोल्ड लिया है। इसे हम ज़रा सा घी लगा के हम इसे ग्रीस कर देंगे ताकि इसमें मोदक का मिक्सचर चिपक ना जाए। अब हम इस मोल्ड को बंद कर देते हैं। अब जो बिस्किट वाला मिक्सचर हमने बना के रखा है उसकी एक एक गोली उठा के हम मोदक के मोल्ड में डाल देंगे और उंगली की मदद से हम इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे। चारों मोल्ड में हम बिस्किट वाला मिक्सचर पहले से भर के तैयार कर लेंगे।
और हमें उंगली की मदद से इसे अच्छे से प्रेस करते जाना है ताकि मोदक का शेप अच्छे से उभर के आए और बिल्कुल शार्प मोदक बन के तैयार हो जाए। अब हम इसमें कोकोनट का मिक्सचर भर देंगे। तो सारे खांचों में हमें कोकोनट का मिक्सचर भर देना है। ऊपर से हम इसे प्रेस कर देंगे और फ्लैट कर देंगे। सील करने के लिए हम बिस्किट वाला मिक्सचर फिर से एक बार इसके ऊपर लगा देंगे ताकि मोदक सील हो जाए और ऊपर से हमें इसे प्लेन कर देना है, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। अब हम इसे डिमोल्ड कर देंगे और आप देख सकते हो बिस्किट Coconut Modak बनके तैयार हो गए। अब हम इसे डिमोल्ड कर देंगे और आप देख सकते हो बिस्किट Coconut Modak बनके तैयार हो गए हैं। बहुत ही कम खर्चे में बहुत ही टेस्टी मोदक बनके तैयार हो जाते हैं और आपने देखा बिना किसी तामझाम के ये मोदक बनके तैयार हो जाते हैं। अब मैं आपको और एक तरीका बताती हूँ। तो सेम तरीके से हमें बिस्किट का मिक्सचर पहले हाफ भर देना है और बचे हुए हाफ पोर्शन में हम कोकोनट का मिक्सचर भर देंगे। इसे भी हम डिमोल्ड कर देंगे। अभी आप देख सकते हो ये दो कलर वाला मोदक बनके तैयार हो गया है। ये भी दिखने में बहुत अच्छा लगता है और खाने में तो पूछो ही मत, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये मोदक बनके तैयार हो जाते हैं। तो आप भी इस मोदक का गणपति बाप्पा के लिए प्रसाद चढ़ाइए और आप भी खाइए, गणपति बाप्पा को खिलाइए और साथ में आप सबको खिलाइए। तो ये मोदक की रेसिपी आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को LIKE SHARE COMMENT ज़रूर से कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। गणपति बप्पा आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करें। तब तक के लिए हर हर महादेव।